हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे, ठीक है, डायरेक्शंस के बारे में। तो डायरेक्शन आपके चार होते हैं, आपको पता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो इन्हीं के बारे में हमें पढ़ना है। चलिए शुरू करते हैं। लिखा क्या है यहाँ पे, words that help us to talk about the location of the place are called directions. इसका मतलब क्या है कि हमें ये बताना है कि आज हम लोकेशन के बारे में बात करेंगे जो हमें डायरेक्शंस बताते हैं। तो चार तरीके के मेन डायरेक्शंस होते हैं, ईस्ट वेस्ट और नॉर्थ साउथ, ठीक है। तो देखिए, जब भी आप डायरेक्शन देखने बैठिए तो मैं बताता हूँ देखा कैसे जाता है। देखिए, आप अपने फेस के सामने जो भी चीज़ रखेंगे तो आपके फेस के सामने क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपका फेस यहाँ पे है तो फेस के सामने क्या होता है, नॉर्थ डायरेक्शन। क्या होता है, नॉर्थ डायरेक्शन। आपके राइट हैंड के साइड में होता है ईस्ट डायरेक्शन, आपके लेफ्ट हैंड के साइड होता है वेस्ट डायरेक्शन, और नॉर्थ के जस्ट अपोजिट नीचे क्या होता है, साउथ डायरेक्शन होता है, ठीक है। तो देखिए इंडिया है, इंडिया के इस साइड में जो भी चीज़ें हैं वो ईस्ट में आती हैं, इंडिया के इस साइड में जो भी चीज़ें वेस्ट में आती हैं, ऊपर जैसे कि कश्मीर है, लद्दाख है, दिल्ली है, उत्तर प्रदेश है, ये सब किस में आते हैं, नॉर्थ में। अब साउथ इंडिया आप कहते हैं ना, साउथ इंडिया में क्या क्या आता है, केरला आता है, ठीक है ना, तमिलनाडु आता है। तो ये सारी चीज़ें आपकी कहाँ पे आती हैं, इंडिया में, ठीक है। तो इन्हें कहते हैं साउथ इंडिया। तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है कि Ladakh is in the dash of India. तो लद्दाख देखिए कहाँ पे है, तो लद्दाख आप देख रहे हैं ऊपर है, और ऊपर की तरफ कौन सा डायरेक्शन गया है, नॉर्थ। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, नॉर्थ, ठीक है ना। चलिए लिख देते हैं north, N O R T H, north, ठीक है। चलिए अब सेकंड पे आते हैं, केरला इज इन द, देखिए केरला जो है आपका कहाँ पे है, केरला आपका देखिए नीचे की साइड में है, तो नीचे कौन सा डायरेक्शन है, साउथ। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, साउथ ऑफ द इंडिया, यानी कि इंडिया के साउथ में है, ठीक, लिख लिया आपने। अब आगे आते हैं गुजरात और वेस्ट बंगाल, तो दोनों एक साथ देख लेंगे। देखिए गुजरात आपका किधर डायरेक्शन में है, यहाँ पे, ठीक। देखिए लद्दाख की कैपिटल लेह है, वेस्ट बंगाल की कैपिटल कोलकाता है, केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और गुजरात की है गांधीनगर, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो गुजरात कहाँ पे है, वेस्ट डायरेक्शन में, और वेस्ट बंगाल कहाँ पे है, ईस्ट डायरेक्शन में, ठीक है। तो चलिए लिखना शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे गुजरात कहाँ पे है, वेस्ट में, तो आप लिखेंगे वेस्ट ऑफ इंडिया, इंडिया के वेस्ट में है। वेस्ट बंगाल आपका कहाँ पे, ईस्ट में, तो आप लिखेंगे ईस्ट, ठीक है। तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।